ये आकाश वाणी रायपूर है प्रादिशिक समचार बुलेटन के साथ मैं राहूल सिन्हा प्रदिश के सभी नगरी निकायों में 27 जुलाई से 10 अगस तक जन समस्या निवारन पक्वाडे का आईजन किया जाएगा राज जिनिती आयोग द्वारा चत्तिस गड़ विजन डाक्यूमेंट 2047 तैयार करने आज रायपूर में समवाद कारक्राम कायजन किया गया प्रदिश के सभी नगरी निकायों में 27 जुलाई से 10 अगस तक जन समस्या निवारन पक्वाडे का आईजन किया जाएगा इस दोरान नगर निगमों, नगर पालीकाऊं और नगर पंचायटों में वाड़ वार शिविरों का आईजन कर इस्थानी समस्याओं का निदान किया जाएगा नगरी प्रशासन मंत्री अरुण सावने राजे के सभी 184 नगरी निकायों में इस्थानी समस्याओं के निवारण के लिए वाडवार शिविर आजित कर उनका मौके पर ही निराकरण करने के निरदेश विभाग को दिये हैं उन्होंने इन शिविरों में नगर निगमों, नगर पालिकाओं और नगर पंचायतों के महापौरों, अध्यक्षों, पार्चदों और अन्य जिन प्रतिन्दियों से भी उपस्थित रहने की अपिल की है मुख्यमंतरी विष्णुदेव साय ने कहा है कि राजिसरकार प्रदेश में उद्योगों के स्थापना के लिए हर संभव सहयोग करेगी ये बात मुख्यमंतरी ने आज रायपूर में भारतिय उद्योग परिसंग द्वारा नई उद्योगी के नीती के लिए दे गए सुझाओं पर चर्चा के दोरान कही उन्होंने कहा कि सरकार की मंशा है कि नए उद्योगों की स्थापना हो और चत्तिसगर में वैल्यू एडिशन का काम हो साथ इस्थानी इवाओं को रोजगार मिले इस मोके पर भारतिय उद्योग परिसंग के सद्यों ने प्रदेश में सिंगल विंडो सिस्टम और मुक्यमंतरी द्वारा रोजगार सिजन के लिए उद्योगों को बढ़ावा दिये जाने के प्रयासों की सरहना की राजनीती आयोग द्वारा चथिस गड़ विजन डाक्यूमेंट दो हजार सैतालिस तयार करने आज रायपूर में समवात कारिकरम कायजन किया गया इस का शुभारम वित्यमंतरी ओपी चोधरी ने किया इस कारिकरम चथिस गड़ को देश में कृषी और प्रसंस्क्रित सुपर फूट का पावर हाउस बनाने किसानों ने कृषी और खाद प्रसंस्क्रण बागवानी फसनों और कृषी के क्षेतर में बुनियादी धाचे म सुधार सहीद अनेक मुद्दों पर अपने सुझाओ दिये बैठक में कृषी से समधित लक्ष चुनोतियां और समर्थ विशे पर विचार विमर्ष किया गया इस समवात कारिकम में युवा, किसान, महिला और प्रबुद्यजनों ने भाग लिया इस मौके पर वित्यमंतर को राज स्थापन दिवस की दिन पेश के जाएगा। इसके नुसार गवश की तसकरी करते पकड़े जाने पर साथ वर्ष की जेल या पचास हजार रुपए या दोनों जुर्माना लगाए जा सकते हैं। आदेश के नुसार जिस वहां से गवश तसकरी की जा रही होगी उसे भी जब्द कर लिया जाएगा। केंदर सरकार ने राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों से कहा है कि पुलिस स्टेशनों और पुलिस विभाग के नियंतरन वाले स्थानों को गवाहों से पूछताच के लिए निर्धारित नहीं किया जाना चाहिए। केंदरेगरी सच्चिव अजय भल्दा ने इस सम्मन्द में सभी राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों के मुख्य सच्चिवों को पत्र लिखा है। प्रदेश के चार नगरे निकायों बिलासपुर, राइगर चापा और भाटा पारा का चैन प्रतिष्टित स्पाक पुरुसकारों के लिए किया गया है। राज्यमंत्री तो खंसाहू ये पुरुसकार प्रदान करेंगे। उप्मुख्यमंत्री अरुन्साओ ने इस उपलब्दी के लिए सूडा और चारों नगरे निकायों की टीम को बढ़ाई दी है। कबिर धम जिले के सोनवाही गाउं में बैगा आदिवासियों की मृत्यों के समद में जाच के लिए कलेक्टर दोरह बनाए गई तीन सदसी टीम ने अपनी रिपोर्ट प्रस्टूत कर दी है। जिला पशासन के नुसार सोनवाही गाउं में अब हालात समानी है और गाउं में सौश्विवर लगाकर लोगों की जाच और उपचार किया जा रहा है। स्वास्य मंत्री श्याम बिहारी जैस्वाल ने बीजापुर जिले में एक दीवसी प्रवास के दुरान कल स्वास्य भाग के कारियों की समिक्षा की। इस दुरान उन्होंने सभी आवासी स्कूल, पोटा केबिन, छातरावास, आश्रम, एकलवे, विद्यालय सहित, और सभी आवासी संस्थाओं में मलेरिया जाच की निर्देश दिये। उन्होंने कहा कि बरसाथ की मौसम में मलेरिया, डैरिया और जल जनित बीमारियों के संक्रमण को रोकने के लिए विभिन उपाय किये जाए। श्यापुर जाच और रिपोर्ट में ततपरता लाने के अपने प्रवास के दुरान शीजय स्वाल ने बीजापुर जिला अस्पताल का भी निरिक्षन किया। इस बीच वनमंत्री के दारकश्य अपने कल सुक्मा में राजसरकार दोरा संचाले ते विभिन कारकरमों के किरियान्वन के समिक्षा की। इस मौके पर उन्होंने कहा क कि बरसात की मौसम में मौसमी और जलजनित बीमारियों के रोक थाम के लिए सभी आवश्य का कदम उठाय जाएं। उन्होंने कहा कि सौसुभा के कर्मी मलेरिया उन्मूलन के लिए मच्चरदानी वित्रण और डीडीटी छिरकाव सुनिशित करें। पुलीस के समक्ष आत्मसमर्पन किया। ये सभी मावादी संगठन में लंबे समय से सकरी थे और इन पर कई घटनाओं में शामिल रहने का आरूप है। आत्मसमर्पित मावादीयों को राजसरकार के ओर से 25-25 जार रुपए की पूस्साहन राश्य प्रदान की गई। इस उसर पर शिक्ष आविद्य डॉक्टर हेमलता एसमोहन ने कहा कि ने शिक्ष नेती का लक्ष बारत को ज्यान के क्षेतर में वैश्विक महाशक्ती के रूप में साबित करना है। संपूर्णता अभियान के तहट कोंडा गाउं जिले के अकांग्ष विकासकर्ण माकडी में विभिन कारक्राम आईजित के जार हैं। इसी कड़ी में शिक्ष विभाग द्वारा इसकूली बच्चों के लिए निबंध, नारा लिखन और रंगोली प्रतिवगिता कायजन किया गया। प्रतिवाली के जंगल में हुआ, पिकप वहन में 21 लोग सवार थे जो सारंगर से मजदूरी करने बरम किला जा रहे थे। प्रतिवाली मौके पर मौजूद हैं। वहीं रागड जिले के धरम जैगड में एक पिकप और दो पहिया वाहन की भिढंत में एक युवाक घायल हो गया था जिसकी इलाज के दुरान मौध हो गई। कुर्बा जिले के भालू सटका गाओं में कुर्बा वनमंडल द्वारा आजित वन महसो कारकर में इसकुली चातर शातरा और करमिचारियों ने एक साथ एक समय पर और एक स्थान पर दो हजार दो सो तीहतर पोधों कर उपड़ किया इस उसर पर श्रमंतरी लखनल देवंग के तहित इस्थानी मैलाओं को स्वच पेजल की महत्ता पानी का संचेन रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जानकारी दे गई अब कुछ खबने संक्षेप में राशपती द्रौपदी मुर्मूने नयमूर्थी एन कोटीश्वरसी और आर महादेवन को सर्वच न्यालय का न्याधिश नियुक्त किया है श्रम मंत्री लकल्लाल देवंगन कल कुर्बा में शहीद विर्द रैंसी श्रम नियोजना का शुभारम करेंगे श्री राम लादर दर्शन नियोजना के तहत बलरामपूर रामनुज गंजिले के 164 श्रधालू कल 17 जुलाई को एद्ध्यक लिरवान होंगे बारती डाक विभाग च्छतिसगर डाक मंदल द्वारा आज विश्व सर्प दिवस के आउसर पर आमजन में जागरूपता लाने के उद्धेश से पिक्टोरियम पोस्ट काड और कैंसलेशन कैचेट का विमोचन किया गया और च्छतिसगर मादमिक शिक्षा मंदल की हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी द्वित्टिय मुख्य आउसर परिक्षा के प्रविश्पत्र मंदल की वेबसाइट और सम्मदित संसा के पोर्टल पल अप्रूट कर दिया गया है अन्ति में मुख्य समचार एक बार फेव प्रदेश के सभी नगरी निकायों में 27 जुलाई से 10 अगर्स तक जनसमस्यन दिवनान पक्वाड़ा का आज़न के जाएगा राजनीती आयोग द्वारा चत्तिस गड़ विजन डाक्यूमेंट दो हज़ार से तालीस तयार करने आज रायपूर में समात कारक्रम का आज़न के गया चत्तिस गड़ को दिन डैल अन्तिदय योजना राष्टिय शहरी आज़ीव का मिशन में उत्रिष्ट कारियों के लिए पांच राष्टिय पुरुसकारों से नवाज़ा जाएगा और सुकमा जिले में दो महिला सेत चार इनामी मावधियन की आत्मसमरपड इसे के साथ प्रादिश्ची समाचार बिलेटन समाप्त हुआ नमस्कार